असलाम अलेकुम अपने इस वीडियो च्टोरियल में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने लिए एक इस तरह का लोगो डिजाइन कर सकते हैं इसको स्टार्ट करने के लिए आप सबसे पहले अपने अपने अड़ोग फोडशॉप में एक न्यू पेज करेंगे जिसकी विद्ध और हाइट 500 पिक्सल्स होगी मैंने पहले ही न्यू पेज की तक लिए कृए हुए सबएक नहीं करूंगा पथ आप 500 बॉए 500 पिक्सल्स का न्यू पेज की रिए करेंगे और हम लाइज इसके बाद हम ब्लैक कलर में बैंक करेंगे गाइज new layer create करेंगे और हम यहां से यह lives to select करेंगे और इसको इस तरह से पूरे अपने wrapper के उपर आगेंगे गाइज अब इसको पेज के मिड में लाने के लिए हम से पहले control A प्रेस करेंगे ताकि यह पूरा select हो जाए और यह वाला mouse पकड़के vertical center and horizontal center गाइज अब इसको हम de-select करेंगे और इसकी कुछ blending options में editing करेंगे गाइज ता से पहले हम इसको inner glow करेंगे जिसका color होगा lightish blue 00d2ff गाइज की opacity हम 75% ही रखेंगे और इसका size हम 35 pixels कर देंगे गाइज अब इसका outer glow करेंगे और outer glow को भी हम गाइज सेम कर देंगे 00d2ff okay guys अब इसकी हम opacity 50% कर देंगे और इसका size हम अपने wrapper के मताबिक select कर देंगे I think it's 30 now it's looking good guys अब हमारे पास यह अपनी पहली shape प्रियार हो चुकी है guys हम इस layer पर click करेंगे और Ctrl J प्रेस करेंगे के वो इसकी एक नई copy हमें show करेंगे guys अब हम यहाँ पर Ctrl T प्रेस करेंगे और यह देखेंगे हमारे पास उसके transforming area आ चुका है यहां से हम इसको free transform कर सकते हैं guys अब हम shift की press करके रखेंगे और इसको इस तहां से थोड़ा चोटा करेंगे यह देखें guys अब हम इसको भी सेंटर में लेकर आने के लिए Ctrl A प्रेस करेंगे apply Ctrl A और vertical center and horizontal center यह देखें guys अब यह हमारे पास ready है अब हम इसमें effects ने थोड़े editing करेंगे अग्णिड रखेंगे खिल रखेंगे ऑच्छल वाड़र ग्ट गरम इसको इसको रखेंगे आवरे पास्टि आछाए्ट गच्ट आड़व मिनम फ Issus 14 आड़व मैं मैं में मैं 5 टू दो रखेंगा इसके अंदर हम अपना text place करेंगे guys text place करने पहले हम इसकी थोड़ी से ओर एडिटिंग कर जाते है inner glow में हम इसका internal color gradient सेलेट करेंगे यहां से गरेट। कर दो प्रेंडेंड, गरेट। गरेटंड था रिए टो गरेट। four tier four seven two seven two seven two seven two seven two okay okay अब च्बिसक्षिन पोजिशों सेंटर कर देंगे now okay गाई अब ये देखिये ये हमारे पास इस अपने लोगों का बैक्राउंड राइडी हो चुका है जाद कि अब इसके अंदर आपना टेक्स्ट अपियर करेंगे एक्जाम्पल मैं इस विल्हाल डेवली भी आपको अपियर करके दिखा रहा हूँ आप जो भी अपना टेक्स अंदर खटे करना चाहते हैं आपना टेक्स सेलेट करेंगे गाले जब इसके बाद हम इसका साइज कुछ बढ़ा करेंगे इस वन फिफ्टी इस इस वाल सेलेट को जोगइ थे आपना बाद computer सेलेटकेर बड़िंगे इस वेक्स द देखा जशोज देख सेलेटके और इसको सेंटर में ले आएंगे गाइस सेंटिंग यहां पर हम कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और इसको कंट्रोल जी इस तरह से गाइस हम थोड़ा सा खुमा देंगे यह देखी गाइस अब यह लुकुर ठीक है और गाइस हम इसकी थोड़ी सी एडिटिंग करेंगे इसको आउटर गलोव गाइस हम इस लेयर की सेम एडिटिंग करेंगे इसी के ओपर अपियर करेंगे इसके हम राइट लिक करेंगे इस लेयर के ओपर और कॉपी लेयर स्टाइल पर क्लिक करेंगे इसी तरह हम अपने इस टेक्स्ट वरी लेयर पर जाएंगे और इधर राइट लिक करेंगे और पेस्ट लेयर स्टाइल परस कर देंगे अब एडियो इस में फ़री से और एडिटेंग रेंगे इससे इनर में जायंगे और इसको आफ कर देंगे आउटरीक ब्लोव को हम फोरा सा और कम कर देंगे रज मिल महंन हम इसके ऊपर एक अप्देशंडेक्ट भल्सकेस ऐन मां सेटीट । अपस्तीे 100 % jut now its looking good great अब गायज़ आप इसके ओपर एक और अफेक्ट दालेगे 直़ फाइनल चच ग्लास आपक्ट पर डालेगे ग्लास इपक्ट डालने करीज़ सबसे पहले हम अपना ये प्लत्रिकल मार्कवे तू सलेक्ट करेंगे guys अब हम इसके ओपर एक new layer से पहले create करेंगे और इस new layer को हम नाम लख देंगे glass now guys अब इसके ओपर हम इस तरह से अपना glass effect पेर करेंगे यह देखे guys इस तरह से और guys अब हम इसके तरह ग्रेडियंट कलर करेंगे gradient color करने से पहले आप इसको black to white select करने black to white now guys gradient color gradient tool अब हम यहां से सीधा इसको लाकर इस तरह ड्राग करके छोड़ेंगे and that's it yeah that's it guys अब हम इसको यहां से हम इसको color कर देंगे guys not color color not light and screen yeah guys हम यहां से इसको screen कर देंगे और यहां से हम इसकी opacity को कम कर देंगे okay guys अब यहां से हम same control T press करेंगे guys इसको जितना हम लंबा करना चाहते हैं यह जैसा मरदी इसको करना चाहते हैं वैसा इसको फोड़े कर देंगे okay now guys यह देखिए यह हमारा अब logo रेडी है जो बिलकुल ठीक है हम इसको save कर लेते हैं file save as my desktop logo and png not png guys jpeg logo.jpg save okay oh it's done guys यह देखिए हमने अभी अब यह बना logo बनाया और यह भी को ठीक लग रहा है guys मुझे लगता है कि आपको समझ आ चुकी होगी अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो please comment below thank you take care Allah Hafiz and not forget and don't forget to press subscribe button